नमस्कार, स्वागत है आप सभी का SIKSHA CITY के यूट्यूब चैनल में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे विभिन्न सूचकांकों में भारत का स्थान। 2020 में जनवरी से लेकर मार्च तक के जितने भी इंपॉर्टेंट सूचकांक जारी किए गए हैं, उन सूचकांकों को आज के इस वीडियो में हम कवर करेंगे तथा हम जानेंगे कि ये सभी जो सूचकांक जनवरी से लेकर मार्च 2020 तक के जारी किए गए हैं, इन सूचकांकों में भारत की रैंकिंग क्या है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और कवर कर लेते हैं इस इंपॉर्टेंट टॉपिक को। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहला सूचकांक हमारा है सस्टेनेबिलिटी इंडेक्स 2020, यानी इसको कहते हैं सततता सूचकांक। इस सूचकांक में जो है मतलब सबसे पहले इसको जारी कौन करता है आप याद रखिए। तो जो सस्टेनेबिलिटी इंडेक्स 2020 है इसको जारी किया गया है डब्ल्यू एच ओ, यूनिसेफ और द लैंसेट मेडिकल जर्नल के द्वारा। मतलब ये तीन संस्थाएँ मिलके इस सततता सूचकांक को जारी करती है, यानी कि सस्टेनेबिलिटी इंडेक्स को डब्ल्यू एच ओ, यूनिसेफ और द लैंसेट मेडिकल जर्नल के द्वारा जारी किया जाता है। इस सूचकांक में भारत का स्थान है सतहत्तरवां, इसे आप याद रखिएगा। इस सूचकांक में भारत का स्थान है सेवेंटी सेवेंथ और पहले नंबर पे कंट्री मिलेगा आपको नॉर्वे। तो तीन चीज़ें आपको याद रखनी पड़ती हैं सूचकांक से रिलेटेड। सबसे पहली चीज़ क्या आपको याद रखनी पड़ती है कि उस सूचकांक को जारी किसने किया है। दूसरी चीज़ आपके लिए इंपॉर्टेंट होती है उस सूचकांक में भारत की रैंकिंग क्या है। और तीसरी चीज़ आपके लिए इंपॉर्टेंट होती है कि उस सूचकांक में पहले नंबर पे कौन सा देश है। यही तीन चीज़ें जो है आपसे एग्जाम में पूछी जाती हैं जो भी सूचकांक अगर जारी किया जाता है। तो इन्हीं चीज़ों को मैं आपको कवर कराऊंगा, विभिन्न प्रकार के जो सूचकांक जारी किए गए। तो जैसा कि मैंने आपको बताया, जो सस्टेनेबिलिटी इंडेक्स है इसको जारी करती हैं तीन संस्थाएं मिलकर, डब्ल्यू एच ओ, यूनिसेफ और द लैंसेट मेडिकल जर्नल। इसमें भारत का स्थान है सतहत्तरवां और नॉर्वे इसमें पहले नंबर पे है। अगला हमारा है इंक्लूसिव इंटरनेट इंडेक्स 2020, यानी कि समावेशी इंटरनेट सूचकांक 2020। आइए देख लेते हैं इसे। इसको जारी कौन करता है? तो ई आई यू यानी कि इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट के द्वारा इस सूचकांक को जारी किया जाता है। इसमें भारत का स्थान है छियालीसवां, पहले नंबर पे कंट्री आपको मिलेगा स्वीडन और सबसे लास्ट पे मिलेगा आपको बुरुंडी। तो इसे भी आप याद रखिएगा, इसे जारी करता है इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट। भारत का स्थान है छियालीसवां, स्वीडन इसमें पहले नंबर पे है और सबसे लास्ट नंबर पे है बुरुंडी। किसमें? तो इंक्लूसिव इंटरनेट इंडेक्स यानी कि समावेशी इंटरनेट सूचकांक 2020 में। अगला है हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2020। यह रिपोर्ट इंडेक्स बताती है कि किस देश का पासवर्ड जो है सबसे ताकतवर है, सबसे स्ट्रांग है। तो भारत की जो रैंकिंग है इसमें हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में वो है एट्टी फोर्थ, यानी कि भारत का जो पासवर्ड पासपोर्ट है वो चौरासी चौवालीस चौवालीस <clears throat> तिरासी चौरासीवां सबसे ज़्यादा ताकतवर पासपोर्ट यानी कि भारत का पासपोर्ट की जो रैंकिंग है वो है एटी फोर्थ और दुनिया का सबसे ज़्यादा ताकतवर पासपोर्ट है जापान का और सबसे ख़राब पासपोर्ट किसका है? तो अफ़गानिस्तान का। तो आप इसे याद रखिएगा, दुनिया का सबसे ज़्यादा ताकतवर जो पासपोर्ट है, सबसे स्ट्रांग जो पासपोर्ट आपको मिलेगा जापान का है और भारत की इसमें रैंकिंग है एट्टी फोर्थ और लास्ट पे आपको मिलेगा अफ़गानिस्तान। तो आप इसे याद रखिएगा। अगला हमारा है सोशल मोबिलिटी इंडेक्स 2020 यानी कि सामाजिक गतिशीलता सूचकांक 2020 इसको जारी किसने किया है? तो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा, यानी कि डब्ल्यू ई एफ के द्वारा जो है इस सूचकांक को जारी किया गया है। भारत का स्थान इसमें छिहत्तरवां है, सेवेंटी सिक्स है और पहले नंबर पर आपको मिलेगा डेनमार्क और आइवरी कोस्ट इसमें आखिरी पे मिलेगा, 82 रैंक इसकी है। इसमें सोशल मोबिलिटी इंडेक्स में बयासी देशों को सम्मिलित किया गया था। इसमें सबसे आखिरी पे आपको मिलेगा आइवरी कोस्ट, पहले नंबर पे डेनमार्क मिलेगा। भारत का स्थान है छिहत्तरवां और इसको जारी कौन करता है? तो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा सोशल मोबिलिटी इंडेक्स 2020 को जारी किया गया। अगला हमारा है 2020 बेस्ट कंट्री रिपोर्ट, मतलब 2020 की सबसे बेस्ट कंट्री कौन कौन सी है, यह रिपोर्ट बताती है। तो सबसे पहले इस रिपोर्ट को जारी किसने किया है? तो यूएस न्यूज एंड वर्ल्ड के द्वारा इस रिपोर्ट को जारी किया गया है। इस रिपोर्ट में बताया गया है कि दुनिया की 25वीं सबसे बेस्ट कंट्री है इंडिया, यानी कि दुनिया के सबसे बेस्ट कंट्री में भारत का स्थान कौन सा आता है? 25वां। और पहले नंबर पे कौन है? स्विट्जरलैंड। मतलब दुनिया का सबसे बेस्ट कंट्री माना गया है किसको? तो स्विट्जरलैंड को। और दुनिया का सबसे खराब कंट्री कौन है? तो लेबनान, लेबनान का तिहत्तरवां स्थान दिया गया है। तो मतलब, मतलब जो दुनिया की सबसे बेस्ट कंट्री रिपोर्ट है उसमें तिहत्तरवें स्थान पर यानी कि आखिरी स्थान पर लेबनान को रखा गया है। तो आप इसे याद रखिएगा। अगला इंपॉर्टेंट हमारा है 2019 डेमोक्रेसी इंडेक्स, यानी कि जो है डेमोक्रेसी इंडेक्स यानी कि क्या होता है, लोकतंत्र जो लोकतंत्र जो सूचकांक है 2019 का, इसको जारी किसने किया है? तो इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट के द्वारा इस सूचकांक को जारी किया गया है। तथा जो डेमोक्रेसी इंडेक्स है इसमें भारत का स्थान है इक्यावनवां और नॉर्वे का स्थान इसमें पहला है। और दुनिया की सबसे जो खराब डेमोक्रेसी है, दुनिया का सबसे जो खराब लोकतंत्र है वो है नॉर्थ कोरिया, यानी कि नॉर्थ कोरिया इसमें आखिरी स्थान पर एक सौ one hundred sixty seventh rank दी गई है नॉर्थ कोरिया को। इसमें भारत को स्थान दिया गया इक्यावनवां, उसके बाद नॉर्वे पहला स्थान, यानी कि नॉर्वे की जो डेमोक्रेसी है सबसे अच्छी मानी गई है। तथा इस रिपोर्ट को जारी किसने किया है? तो इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट के द्वारा। एक चीज़ और आप याद रखिएगा, जो इंडिया है यह दुनिया की सबसे बड़ी लोकतंत्र कंट्री है, यानी कि दुनिया की सबसे बड़ी जो डेमोक्रेसी है वह इंडिया में मिलती है, तो इसे भी आप याद रखिएगा। अगला हमारा प्रश्न मतलब है सूचकांक है 2020 ग्लोबल टैलेंट कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स 2020।
तो जो ग्लोबल टैलेंट कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स है, सबसे पहले आप यह देखिए इसको जारी कौन करता है। तो एक बिजनेस स्कूल है जिसको हम कहते हैं इनसीड। किसके द्वारा? तो इनसीड के द्वारा इस रिपोर्ट को जारी किया जाता है। इस रिपोर्ट में भारत का स्थान दिया गया है बहत्तरवां, पहले नंबर पर आपको मिलेगा स्विट्जरलैंड और सबसे आखिरी पर मिलेगा यमन। तो इसे आप, आप याद रखिएगा, जो 2020 का ग्लोबल टैलेंट कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स है इसमें भारत का स्थान है बहत्तरवां, टॉप कंट्री आपको मिलेगा स्विट्जरलैंड, सबसे आखिरी पर मिलेगा आपको यमन। इसको जारी करता है एक बी स्कूल है जिसका नाम है इनसीड। अगला हमारा है करप्शन परसेप्शन इंडेक्स 2019। यह इंडेक्स बताता है कि दुनिया का सबसे भ्रष्ट देश कौन सा, दुनिया का सबसे भ्रष्ट कंट्री कौन सा है। तो इस रिपोर्ट को जारी करता है ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल। इसमें भारत का स्थान है अस्सीवां। उसके बाद सबसे जो अच्छा देश है जहाँ पे भ्रष्टाचार ना के बराबर है वो मिलेगा आपको डेनमार्क और स्विट्जरलैंड। मतलब कि डेनमार्क और जो स्विट्जरलैंड है इसमें भ्रष्टाचार सबसे कम मिलता है और सबसे अधिक जो भ्रष्टाचार है वह सोमालिया में देखने को मिला। तो सोमालिया जो है वह दुनिया का सबसे भ्रष्ट कंट्री है, आप इसे याद रखिएगा। और दुनिया का जो सबसे भ्रष्ट कंट्री है आपको मिलेगा सोमालिया, यह इसका 180वां स्थान है। कौन सा? यहाँ पे एटीथ नहीं, 180वां स्थान होगा। सोमालिया का जो स्थान है 180वां स्थान है इस करप्शन परसेप्शन इंडेक्स में। तो आप इसे याद देखिएगा, दुनिया का सबसे भ्रष्ट कंट्री माना गया है सोमालिया को, 180वां स्थान दिया गया है। और दुनिया का सबसे जो मतलब भ्रष्टाचार सबसे कम किस देशों में मिला गया, तो दो देशों को दिया गया स्थान, इसमें डेनमार्क और न्यूजीलैंड को। और भ्रष्टाचार के मामले में जो है इंडिया का अस्सीवां स्थान है। इसको रिलीज करता है ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल। तथा ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल का मुख्यालय कहाँ है? तो बर्लिन में। कहाँ? तो बर्लिन में आपको मिलेगा ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल का हेडक्वार्टर। अगला है इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी इंडेक्स 2020 यानी कि बौद्धिक संपदा सूचकांक 2020। इसको जारी कौन करता है? तो US chamber of commerce global innovation policy centre के द्वारा जो है इसको जारी किया जाता है। इसमें भारत का स्थान है चालीसवां और सबसे टॉप पे कंट्री आपको मिलेगा यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। तो आप इसे याद रखिएगा, जो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी इंडेक्स 2020 है इसको जारी किया गया यूनाइटेड चैम्बर ऑफ कॉमर्स की एक संस्था है ग्लोबल इनोवेशन पॉलिसी सेंटर, उसी के द्वारा। और इसमें भारत का स्थान है चालीसवां। सबसे पहले पर आपको मिलेगा यूएसए यानी कि यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका। अगला है international institute for strategic study यानी कि IISS annual military balance report. मान कि इसमें रिपोर्ट में बताया गया है कि वह कौन सा देश है जो अपने मिलिट्री पर सबसे ज़्यादा खर्च करता है, मतलब कि अपने देश की मिलिट्री पर खर्च करने के मामले में किस देश का कौन सा स्थान है। तो यहाँ पे यह स्पेंडिंग ऑन डिफेंस इन 2019 है। इसको जो बताया गया ये सब यूएस डॉलर बिलियन में ये सभी डेटा है। तो सबसे अधिक जो मिलिट्री पर खर्च करता है वो करता है यूएसए, लगभग छः छः सौ चौरासी दशमलव छः बिलियन अमेरिकी डॉलर खर्च करता है अपनी मिलिट्री पे अमेरिका। तो आप इसे याद देखिएगा। उसके बाद चाइना दूसरे नंबर पे आता है, एक सौ इक्यासी दशमलव एक बिलियन अमेरिकी डॉलर खर्च करता है अपनी सेना पे। उसके बाद तीसरे नंबर पर सऊदी अरब मिलता है, अठहत्तर दशमलव चार बिलियन अमेरिकी डॉलर खर्च करता है। उसके बाद रसिया अपनी सेना पे इकसठ दशमलव छः बिलियन अमेरिकी डॉलर खर्च करता है और इंडिया का स्थान इसमें पाँचवा है। इंडिया अपनी सेना पे साठ दशमलव पाँच बिलियन अमेरिकी डॉलर खर्च करता है। तो इन्हें आप याद रखिएगा, दुनिया में जो सबसे अधिक मिलिट्री पर खर्च करने वाला देश है वो आपको मिलेगा अमेरिका। अमेरिका अपनी सेना पे, अपने मिलिट्री पर खर्च करता है छः सौ चौरासी दशमलव छः बिलियन अमेरिकी डॉलर का। तो इसे आप याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट। अगला है world wide educating for the future index, मतलब फ्यूचर इंडेक्स मतलब एजुकेशन फॉर फ्यूचर इंडेक्स के मामले में पूरे विश्व में पहले स्थान पे कौन सा कंट्री आता है? तो फिनलैंड इसमें पहले स्थान पे है और इंडिया का स्थान इसमें पैंतीसवां है। और इस रिपोर्ट को जारी करता है द इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट यानी कि ई आई यू के द्वारा इसको जारी किया गया है। World wide educating for the future index, इसमें भारत का स्थान है पैंतीसवां, टॉप पे मिलेगा फिनलैंड। तो इसे आप जरूर याद रखिए। अगला है वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2020, यानी कि जो प्रसन्नता सूचकांक 2020 जारी किया गया है यूनाइटेड नेशंस के द्वारा, इसमें भारत का स्थान है एक सौ चौवालीसवां, फिनलैंड आपको शीर्ष पे मिलेगा, फिनलैंड आपको पहले नंबर पर मिलेगा सूचकांक में, और सबसे आखिरी पर सबसे जो कम खुशहाल देश है वो आपको मिलेगा अफगानिस्तान। अफगानिस्तान का एक सौ छप्पनवां स्थान है, यानी कि सबसे आखिरी देश है अफगानिस्तान, मतलब यहाँ की जो खुशहाली है सबसे कम मिली नापी गई है इस रिपोर्ट में। पहले नंबर पे आपको मिलेगा फिनलैंड, यानी कि फिनलैंड विश्व का सबसे खुशहाल देश है और भारत का इसमें स्थान है एक सौ चौवालीसवां। अगला है इकोनॉमिक फ्रीडम इंडेक्स 2020। यह रिपोर्ट बताती है कि किस देश में इकोनॉमिक फ्रीडम सबसे ज़्यादा है। तो इसको जारी कौन करता है? हेरिटेज फाउंडेशन और द वॉल स्ट्रीट जर्नल के द्वारा मिलकर इस रिपोर्ट इंडेक्स को जारी किया जाता है। और इसमें भारत का स्थान है एक सौ बीसवां। सबसे ज़्यादा तो इकोनॉमिक फ्रीडम आपको मिलेगी सिंगापुर में, और सबसे लास्ट पे है नॉर्थ कोरिया, यानी एक सौ अस्सीवां स्थान है नॉर्थ कोरिया का इकोनॉमिक फ्रीडम इंडेक्स 2020 में। तो आप इसे याद रखिएगा, इकोनॉमिक फ्रीडम जो सबसे ज़्यादा आपको देखने को मिलेगी सिंगापुर में, भारत का स्थान इसमें एक सौ बीसवां है और सबसे कम जो इकोनॉमिक फ्रीडम है वो है नॉर्थ कोरिया की। अगला है वर्ल्ड गोल्ड आउटलुक रिपोर्ट 2020, मतलब इसमें यह बताया गया है कि दुनिया का <clears throat> वह पहला मतलब दुनिया में सबसे अधिक सोना खरीदने वाले देश कौन-कौन से हैं। तो इस रिपोर्ट को सबसे पहले जारी किया गया है वर्ल्ड गोल्ड काउंसिल के द्वारा, तथा सोना खरीदने के मामले में भारत छठवें स्थान पे है। भारत का जो सेंट्रल बैंक है आरबीआई, वह सोना खरीदने के मामले में छठवें स्थान पे, यानी भारत की रैंकिंग छठवीं है सोने सोना खरीदने के मामले में। और सबसे अधिक जो सोना है चाइना ने खरीदा है, उसके बाद रसिया ने खरीदा, उसके बाद कजाकिस्तान ने खरीदा है, उसके बाद टर्की ने खरीदा और पाँचवें नंबर पर आपको मिलेगा पोलैंड। इन पाँचों देशों के जो सेंट्रल बैंक है उन्होंने सबसे अधिक मात्रा में सोना खरीदा 2020 में और छठवें स्थान पे आपको मिलेगा भारत सोना खरीदने के मामले में। तो आप इसे याद रखिएगा, चाइना ने सबसे अधिक सोना खरीदा, उसके बाद रसिया ने खरीदा, उसके बाद कजाकिस्तान ने, उसके बाद टर्की ने, उसके बाद पोलैंड ने और छठवें स्थान पर मिलेगा भारत जिसने सबसे अधिक मात्रा में सोना खरीदा 2019 में। इस रिपोर्ट को जारी किया गया है वर्ल्ड गोल्ड काउंसिल के द्वारा। उसके बाद इस रिपोर्ट को तो हमने कवर कर लिया था 2020 वर्ल्ड बेस्ट कंट्री रिपोर्ट, इसको जारी किया यूएस न्यूज और वर्ल्ड रिपोर्ट के द्वारा। भारत का स्थान इसमें पच्चीसवां है, मतलब पच्चीसवां सबसे बेस्ट कंट्री पूरे विश्व का भारत है। स्विट्जरलैंड सबसे बेस्ट कंट्री है पूरे विश्व का, सबसे बेस्ट कंट्री जो है स्विट्जरलैंड है और सबसे लास्ट में लेबनान है। आखिरी इंडेक्स हमारा, आखिरी सूचकांक हमारा है वुमेन ऑन बोर्ड 2020 स्टडी। इस स्टडी में यह बताया गया है कि किस देश में जो है टॉप कंपनीज में, मतलब टॉप की पोस्ट पे महिलाएँ कितनी हैं। इस रिपोर्ट में बताया गया कि किस देश में टॉप की पोस्ट पे महिलाएँ कितनी हैं। इस रिपोर्ट में यह बताया गया, मतलब जो शीर्ष पद होते हैं कंपनियों के, कंपनियों में जो शीर्ष पद होते हैं, कंपनियों के जो उच्च पद होते हैं, उन उच्च पदों पे कितनी महिलाएँ हैं किस देश में, इस रिपोर्ट में यह बताया गया इस स्टडी में। तो इस, इस स्टडी को किया किसने है, my hiring dot my, my hiring club dot com और सरकारी नौकरी डॉट इन्फो के द्वारा इस स्टडी को रिलीज़ किया गया है और इसमें भारत का स्थान है बारहवां और नॉर्वे का स्थान इसमें पहला है। तो इसे भी आप याद रखिएगा। तो दोस्तों यहाँ पे हमने जनवरी से लेके मार्च तक के विभिन्न सूचकांकों को हमने कवर कर लिया जो महत्वपूर्ण आपके एग्जाम के लिए हो सकते थे। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thanks for watching, thank you.